नमस्कार। आप सबको पता है कि हमने पिछले दो वर्ष से एक नई परंपरा शुरू की है। एक तो बजट को हमने एक महीना पहले प्रीपोन किया है और एक अप्रैल से बजट लागू होता तो इन बिटवीन हमें दो महीने तैयारी के लिए मिल जाते हैं। और हम प्रयास ये कर रहे हैं कि बजट के प्रकाश में सारे स्टेक होल्डर्स मिलकर के private, public, state government, central government, सरकार के भिन्न भिन्न डिपार्टमेंट, बजट के लाइट में हम जल्दी से जल्दी चीज़ों को ज़मीन पर कैसे उतारें, सीमलेसली कैसे उतारें और ऑप्टिमम आउटकम उस पर हमारा बल कैसे हो, इसमें जितने आप लोगों के सुझाव मिलेंगे उससे शायद सरकार को अपनी निर्णय प्रक्रिया को भी सरल करने में सुविधा होगी, इम्प्लीमेंटेशन का रोड मैप भी अच्छा बनेगा और फुल स्टॉप कॉमा के कारण कभी-कभी एक आध चीज़ छः-छः महीने तक फाइलों में लटकती रहती है। उन सारी चीज़ों से बचने के लिए हम आप लोगों के साथ मिलकर के काम करना चाहते हैं, आपके सुझावों को लेकर के चलना चाहते हैं। ये चर्चा बजट में ऐसा होना चाहिए था और ऐसा होना चाहिए था, इसके लिए तो संभव नहीं क्योंकि वो काम पार्लियामेंट ने कर लिया है। लेकिन जो कुछ भी है उसका अच्छे से अच्छा फायदा जनता तक कैसे पहुंचे, देश को कैसे मिले और हम सब मिलकर के कैसे काम करें, इस हेतु से हमारी ये चर्चा है। आपने देखा होगा इस बार बजट में साइंस एंड technology से जुड़े जो निर्णय हुए हैं, ये सारे निर्णय वाकई बहुत महत्वपूर्ण हैं। बजट की घोषणाओं का इम्प्लीमेंटेशन भी उतनी ही तेजी से हो, ये webinar इस दिशा में एक कोलैबोरेटिव एफर्ट है। फ्रेंड्स, हमारी सरकार के लिए साइंस एंड technology ये सिर्फ एक आइसोलेटेड सेक्टर नहीं है। आज इकोनॉमी की फील्ड में हमारा विजन डिजिटल इकोनॉमी और फिनटेक जैसे आधारों से जुड़ा है।
इंफ्रास्ट्रक्चर के फील्ड में हमारा डेवलपमेंट विजन एडवांस technology पर बेस्ड है। पब्लिक सर्विसेज और लास्ट माइल डिलीवरी भी अब डेटा के जरिए डिजिटल प्लेटफॉर्म से जुड़ रही है। हमारे लिए technology देश के सामान्य से सामान्य नागरिक को एम्पावर करने का एक सशक्त माध्यम है। हमारे लिए technology देश को आत्मनिर्भर बनाने का प्रमुख आधार है। और जब मैं भारत के आत्मनिर्भरता की बात करता हूं तो आज भी आपने अमेरिका के राष्ट्रपति बाइडेन का भाषण सुबह सुना होगा। उन्होंने भी अमेरिका को आत्मनिर्भर बनाने की बात कही है। अमेरिका में मेक इन अमेरिका के लिए उन्होंने आज बड़ा जोर दिया है। और इसलिए हम जानते हैं कि दुनिया में जो नई व्यवस्थाएं बन रही है उसमें हमारे लिए भी बहुत आवश्यक है कि हम आत्मनिर्भरता के आगे बढ़े और इस बजट में उन चीजों को बल दिया हुआ आप देखते होंगे। फ्रेंड्स, इस बार हमारे बजट में सनराइज सेक्टर्स पर खास जोर दिया गया है। Artificial intelligence, geo spatial systems, drone से लेकर सेमीकंडक्टर्स और स्पेस technology तक, जीनोमिक्स, फार्मास्यूटिकल्स और क्लीन technology से लेकर 5G तक, ये सभी सेक्टर्स आज देश की प्राथमिकता है। बजट में सनराइज सेक्टर्स के लिए थीमेटिक्स फंड को भी प्रमोट करने की बात कही गई है। आप जानते हैं कि बजट में इसी साल 5G spectrum के ऑक्शन को लेकर बहुत स्पष्ट रोड मैप बताया गया है। देश में स्ट्रांग 5G ecosystem ने इसे जुड़ी हुई डिजाइन लेड मैन्युफैक्चरिंग के लिए भी बजट में पीएलआई स्कीम्स पर्पज, प्रपोज की गई है। मैं अपने प्राइवेट सेक्टर को विशेष तौर पर आग्रह करूंगा कि इन फैसलों से जो नई संभावनाएं बन रही है उस पर डिटेल्ड डिस्कशंस आप लोग जरूर करें और कॉन्क्रीट सुझावों के साथ हम एक सामूहिक प्रयास से आगे बढ़ें। साथियों, कहा जाता है कि science is universal but technology must be local.
साइंस के सिद्धांतों से हम परिचित हैं, लेकिन technology का उसका ज्यादा से ज्यादा इस्तेमाल ईज ऑफ लिविंग इसके लिए कैसे करें, हमें इस पर भी जोर देना होगा। आज हम तेजी से घरों का निर्माण कर रहे हैं। रेल, रोड, एयरवे, वाटरवे और ऑप्टिकल फाइबर भी अभूतपूर्व निवेश हम हो रहा है। इसमें और गति लाने के लिए पीएम गति शक्ति के विजन के साथ हम आगे बढ़ रहे हैं। इस विजन को technology से निरंतर कैसे मदद मिल सकती है, इस पर हमें काम करना होगा। आपको पता है कि हाउसिंग सेक्टर में देश के छह बड़े लाइट हाउस प्रोजेक्ट्स पर काम किया जा रहा है। घरों के निर्माण में हम आधुनिक technology को जोड़ रहे हैं। हम technology के माध्यम से इसकी गति और कैसे तेज कर सकते हैं, इसे और विस्तार दे सकते हैं, इस पर भी आप सबका सहयोग हमें चाहिए, सक्रिय योगदान चाहिए और इनोवेटिव आइडियाज के साथ चाहिए। आज मेडिकल साइंस हम देख रहे हैं, मेडिसिन का, मेडिकल साइंस भी करीब करीब technology, technology ड्रिवन हो गया है। अब ज्यादा से ज्यादा मेडिकल इक्विपमेंट्स का निर्माण भारत में हो और भारत की आवश्यकताओं को ध्यान में रख के हो, उसमें technology की कैसे मदद ली जा सकती है, इस और भी हम सबको मिलकर के ध्यान देना है और शायद आप ज्यादा अच्छा उसमें कंट्रीब्यूशन कर सकते हैं। आज आप देखिए, एक क्षेत्र जो इतना तेजी से फला फूला है, गेमिंग का, अब विश्व में इसका बहुत बड़ा मार्केट बन गया है। युवा पीढ़ी बड़ी तेजी से जुड़ गई है। इस बजट में हमने एवीजीसी यानी animation, visual effect, gaming, comic पर बहुत जोर दिया है। इस दिशा में भी जब भारत आईटी का संबंध में दुनिया में अपनी इज्जत कमा चुका है, हम अब स्पेसिफिक ऐसे एरिया में अपनी ताकत खड़ी कर सकते हैं। क्या आप अपने प्रयास इसमें बढ़ा सकते हैं? इसी तरह भारतीय खिलौना का भी बहुत बड़ा मार्केट है और आज जो बच्चे हैं उनको खिलौनों में कोई न कोई technology होना उसकी पसंद होती है। क्या हम हमारे देश के बच्चों के अनुकूल technology से जुड़े हुए खिलौने और उसका दुनिया में मार्केट एक ऐसा क्षेत्र बन सकता है, हम सोच सकते हैं क्या? ऐसे ही कम्युनिकेशन सेक्टर में नई technology लाने के लिए भी हम सबको हमारे प्रयासों को और अधिक गति देने की जरूरत है। सर्वर भारत में ही हो, विदेशों पर निर्भरता कम से कम हो, और कम्युनिकेशन के संबंध में सिक्योरिटी एंगल नया नया जुड़ता चला जा रहा है। तो हमें बड़ी जागरूकता के साथ इस ओर अपने प्रयास बढ़ाने ही होंगे। फिटनेस फिनटेक के संबंध में फिनटेक के संबंध में भी भारत ने पिछले दिनों कमाल कर दिया है। लोग मानते थे कि हमारे देश में ये क्षेत्र में कैसे बढ़, लेकिन मोबाइल फोन से भी फाइनेंशियल एक्टिविटी में जिस प्रकार से हमारे गांव भी जुड़ रहे हैं, इसका मतलब हुआ फिनटेक में भी ज्यादा से ज्यादा आधुनिक technology का समावेश आज हमारे लिए समय की मांग है। इसमें सिक्योरिटी भी है। फरवरी 2020 में देश ने जियो स्पेशल डेटा को लेकर पुराने तौर तरीके बदल दिए हैं। इससे जियो स्पेशल के लिए infinite new possibilities, new opportunities open हुई है। हमारे प्राइवेट सेक्टर को इसका पूरा लाभ उठाना चाहिए। साथियों, कोविड के समय हमारी सेल्फ सस्टेनेबिलिटी से के ले, से लेकर वैक्सीन प्रोडक्शन तक हमारी रिलायबिलिटी को दुनिया ने देखा है। इसी सक्सेस को हमें हर सेक्टर में रिप्लिकेट करना है। इसमें हमारी इंडस्ट्री की, आप सबकी बहुत बड़ी जिम्मेदारी है। देश में एक रोबस्ट डेटा सिक्योरिटी फ्रेमवर्क भी बहुत जरूरी है। डेटा का ज्यादा से ज्यादा लाभ उठाने के लिए डेटा गवर्नेंस भी आवश्यक है। ऐसे में इसके स्टैंडर्ड्स और नॉर्म्स भी हमें सेट करने होंगे। हम इस दिशा में कैसे आगे बढ़े, आप सभी मिलकर एक रोड मैप तैयार कर सकते हैं। फ्रेंड्स, आज भारत के पास दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा और फास्टेस्ट ग्रोइंग स्टार्टअप इकोसिस्टम है। मैं अपने स्टार्टअप्स को भरोसा देना चाहता हूं कि सरकार उनके साथ पूरी शक्ति से खड़ी है। बजट में युवाओं की स्किलिंग, रीस्किलिंग और अपस्किलिंग के लिए पोर्टल का प्रस्ताव भी रखा गया है। इससे युवाओं को API based trusted skill credentials, payment और डिस्कवरी लेयर्स के जरिए सही जॉब्स और अपॉर्चुनिटीज मिलेगी। फ्रेंड्स, देश में मैन्युफैक्चरिंग को प्रमोट करने के लिए हमने 14 की सेक्टर्स में 2 लाख करोड़ रुपए की पीएलआई स्कीम शुरू की है।
इस webinar में से इस दिशा में आगे बढ़ने के लिए मुझे प्रैक्टिकल आइडियाज की अपेक्षा है। मुझे सीमलेस इंप्लीमेंटेशन के रास्ते आप हमें सुझाइए। सिटीजन सर्विसेज के लिए हम ऑप्टिक फाइबर का और बेहतर इस्तेमाल कैसे कर सकते हैं। हमारे गांव का दूर दराज का विद्यार्थी भी हिंदुस्तान की टॉप मोस्ट एजुकेशन सिस्टम का लाभ इस technology के माध्यम से अपने घर में कैसे ले सकता है, मेडिकल सेवाएं कैसे ले सकता है, एग्रीकल्चर में इनोवेशन का लाभ किसान, मेरा छोटा किसान कैसे ले सकता है, जब उसके हाथ में मोबाइल है, दुनिया में सारी चीजें अवेलेबल हैं। हमें इसको सीमलेसली कनेक्ट करना है। मैं चाहता हूं इसके लिए मुझे आप सभी महानुभावों से इनोवेटिव सुझाव की जरूरत है। साथियों, ई वेस्ट जैसी technology से जुड़ी जो चुनौतियां विश्व के सामने हैं, उनका समाधान भी technology से ही होगा। मेरा आपसे विशेष आग्रह है कि इस webinar में आप circular economy, e waste management और इलेक्ट्रिक मोबिलिटी जैसी सॉल्यूशंस पर भी फोकस करें, देश को निर्णायक समाधान दें। मुझे पूरा भरोसा है आपके प्रयासों से देश अपने लक्ष्यों तक जरूर पहुंचेगा। और मैं फिर से कहूंगा, ये webinar सरकार की तरफ से आपको ज्ञान परोसने का नहीं है। ये webinar आपसे सरकार को आइडिया चाहिए, आपसे सरकार को नए नए तौर तरीके चाहिए ताकि गति कैसे बढ़े और हम जल्दी से जल्दी पैसे जो लगाए, budget खर्च किया, सोचा है, उसको हम पहली तिमाही में ही कुछ करके दिखा सकते हैं क्या, टाइम बाउंड प्रोग्राम बना सकते हैं क्या। मुझे विश्वास है आप इस फील्ड में हैं, आपको हर बारीकियों का पता है, कहाँ कठिनाइयां हैं उसका पता है, क्या करने से अच्छे से अच्छे तरीके से हो सकता है, तेज गति से हो सकता है, आपको सब पता है। हम मिलकर बैठ करके इसको आगे बढ़ाना चाहते हैं। मैं आपको इस webinar के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं देता हूं। धन्यवाद।